Of charge Q placed near a uniformly charged infinite plane sheet. तो आपके पास एक इनफाइनाइट प्लेन शीट है। So this is infinite plane sheet और ये यूनिफॉर्मली Charged है। इस पे charge density है sigma coulomb per metre square और यहाँ पे charge रखा हुआ है इसके पास में, ठीक है। और ये force एक्सपीरियंस कर रहा है F one, F one force experience कर रहा है। When this particle is placed near an infinite metal plate with surface charge density sigma, अगर आप इसको एक मेटल प्लेट के सामने रख देते हो, क्वेश्चन बोल रहा है अगर आप इसको एक मेटल प्लेट, प्लेट के सामने रखोगे तो मेटल प्लेट की भी charge density आपको सिग्मा ही गिवन है, sigma coulomb per metre square, और आपने ये charge को उठा के इसके पास में रख दिया यहाँ पे। अब ये force एक्सपीरियंस कर रहा है आपका एफ टू, तो F one by F two बताना है आपको कि कितना होगा। देखो electricfield जो force लगेगा, सॉल्यूशन में हम लिखेंगे जो force लगेगा फर्स्ट केस में, इसको फर्स्ट केस मानता हूँ, इसको सेकंड केस मानता हूँ। तो फर्स्ट केस में जो force लगेगा उसको हम स्मॉल एफ वन मान रहे हैं और force लगता है क्यू ई, ठीक है। तो इस इनफाइनाइट जो शीट है इसकी electricfield कितनी होती है, sigma by two epsilon naught, right. Second case में जो force लगेगा वो होगा क्यू ई टू, और कंडक्टिंग शीट की जो electricfield होती है वो होती है sigma by epsilon naught, right. तो हमको चाहिए F one by F two, तो एफ वन हो जाएगा हमारा Q sigma by two epsilon naught multiply F two हो जाएगा हमारा Q sigma by epsilon naught. तो Q sigma Q sigma epsilon naught epsilon naught cancel, answer आ जाएगा हमारा वन बाय टू।